हेलो डियर students, कैसे हो आप सभी। तो आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का जो आपका final exam होने वाला है, तो इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का हिंदी का final exam का sample paper करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, क्वेश्चंस की ओर बढ़ने से पहले यहाँ पर हमें कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं, तो इनको एक बार हम पढ़ लेते हैं, क्योंकि जैसा इस sample paper का पैटर्न आप देखोगे ऐसा ही पैटर्न आपको अपने एग्जाम के क्वेश्चन पेपर में भी देखने को मिलेगा। यानी कि जैसा पैटर्न इस sample paper का है ऐसा ही पैटर्न आपका एग्जाम का क्वेश्चन पेपर का भी होगा। ठीक है, तो देखिए, जैसा कि आपको पता है कि आपको टोटल तीन घंटे का टाइम दिया जाता है क्वेश्चन पेपर को पूरा करने के लिए और 80 मार्क्स का आपका एग्जाम होता है। अब देखिए, सामान्य निर्देश में फर्स्ट पॉइंट में हमें क्या बोला गया है कि प्रश्न पत्र दो खंडों, खंड क और खंड ख में विभक्त है। सेकंड पॉइंट में बोला गया है खंड क में कुल 49 वस्तुपरक प्रश्न पूछे गए हैं। दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए केवल 40 प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और थर्ड पॉइंट में बोला गया है खंड ख में वर्णनात्मक प्रश्न पूछे गए हैं, प्रश्नों में उचित आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। इसके बाद फोर्थ पॉइंट में बोला गया है दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। और लास्ट पॉइंट में बोला गया है कि यथासंभव प्रत्येक खंड के प्रश्नों के उत्तर क्रमशः दीजिए। तो चलिए अब हम सबसे पहले खंड क के क्वेश्चंस को करते हैं। तो खंड क हमारा अपठित अंश वाला है, तो इसका देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये हमारा जो गद्यांश होता है अपठित, उसके बेस पे क्वेश्चंस दिया हुआ है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं, ये पूरा गद्यांश हमें दिया हुआ है। इसको एक बार हम जल्दी से पढ़ लेते हैं। हमसे बोला गया है कोरोना महामारी की पिछली लहरों के दौरान विश्व समुदाय अभिवादन के लिए नमस्ते करता नजर आया था। योग और आयुर्वेद की लोकप्रियता विश्व भर में बढ़ती जा रही है। सब में भारत निहित था। यह भारत की सॉफ्ट पावर के कुछ सबसे स्पष्ट उदाहरण है। भारत विश्व का ऐसा अनूठा देश है जिसकी सॉफ्ट पावर उसकी सभ्यतागत विरासत और सांस्कृतिक कौशल पर आधारित है। सॉफ्ट पावर के लिहाज से शक्तिशाली तो कई देश हैं, लेकिन उनमें से अधिकांश अपनी संस्कृति को पश्चिमीकृत करके या मिलता जुलता दिखाकर मित्रता गांठने का प्रयास करते नजर आ रहे हैं। और आगे हमसे बोला गया है कि इसके विपरीत भारत सांस्कृतिक एकता और उसी में भरपूर विविधता वाला देश है। एक ऐसा लोकतांत्रिक देश है जिसकी आकांक्षाओं से भरी हुई सामाजिक आर्थिक गतिशीलता से भरी हुई बहुत जीवंत जनसंख्या है, जिसकी अथाह सांस्कृतिक गहराई है, अपार तकनीकी क्षमता है और संकट काल में विश्व की मदद करने के लिए जिसके हजारों हाथ है। ठीक है, और आगे हमसे बोला गया है कि विश्व में भारत की छवि एक ऐसे सौम्य देश की है जो लोकतंत्र, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, स्थिरता और प्रतिबद्धता के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में अपनी बढ़ती भूमिका को लेकर पूरी तरह निश्चिंत है। और आगे बोला गया है, जो विश्व के संकटों को विश्व का साझा संकट मानता है, जो सैन्य शक्ति है लेकिन स्वभाव से आक्रामक नहीं है और जिसकी बढ़ती सैन्य शक्ति को निकट और तमाम दूर देशों द्वारा खतरे के रूप में नहीं देखा जाता है। और आगे बोला गया है, जो अपनी सहस्त्राब्दियों पुरानी सभ्यता और आधुनिक विकास की कहानी के कारण आज भी दुनिया के सभी क्षेत्रों के लिए कौतुक और रुचि पैदा करता है। तो इस तरह से ये पूरा हमारा गद्यांश दिया गया था। इसको एक बार दोबारा से आप पढ़ लेना। एग्जाम में जब गद्यांश वाला क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आप गद्यांश को कम से कम दो बार पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चंस को करना। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, विश्व में भारत की छवि एक ऐसे एक सौम्य देश की है, कथन पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए फर्स्ट में बोला गया है लोकतंत्र, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, स्थिरता और प्रतिबद्धता का समर्थक, तो ये हमारा जो है सही है। विश्व के संकटों को विश्व का साझा संकट मानता है, ये भी सही है। जो सैन्य शक्ति है लेकिन स्वभाव से आक्रामक नहीं है, ये भी सही है, यानी कि ऊपर के तीनों सही है। और फोर्थ में है हमारा देश वित्तीय प्रभुत्व वाला देश है, तो ये हमारा सही नहीं है, यानी कि गद्यांश के अकॉर्डिंग ये सही नहीं है। तो ऊपर के तीनों हमारे सही थे। तो देखिए ग ऑप्शन में दिया हुआ है कि कथन एक, दो और तीन सही है, तो इसीलिए फर्स्ट क्वेश्चन का हमारा ये ग वाला ऑप्शन जो है ये हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो सेकंड क्वेश्चन में है गद्यांश के अनुसार भारत का सॉफ्ट पावर किन क्षेत्रों में विश्व भर में बढ़ती जा रही है। तो योग और आयुर्वेद की लोकप्रियता, यानी कि क वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, क्योंकि अभी हमने गद्यांश में पढ़ा था कि जो भारत है उसकी सॉफ्ट पावर किन क्षेत्रों में विश्व भर में बढ़ती जा रही है, तो योग और आयुर्वेद की लोकप्रियता के कारण, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा क ऑप्शन राइट सेकंड क्वेश्चन का। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन में पूछा है कि गद्यांश के अनुसार भारतीय जनसंख्या की किस क्षेत्र में अथाह गहराई है, तो समुदाय में ये नहीं होगा, संस्कृति में, यानी कि ख वाला ऑप्शन राइट है हमारा थर्ड क्वेश्चन का। और इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन में क्या पूछा है कि लेखक के अनुसार पुरानी सभ्यता और आधुनिक विकास की कहानी के कारण आज भी भारत दुनिया के सभी क्षेत्रों के लिए क्या पैदा करता है, तो कौतुक और रुचि पैदा करता है। अभी हमने गद्यांश में पढ़ा था, तो इसीलिए क ऑप्शन राइट हो जाएगा फोर्थ क्वेश्चन का। इसके बाद नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन, इसमें हमसे बोला है ये हमारा कथन और कारण वाला क्वेश्चन है, तो कथन और कारण को पढ़कर उपयुक्त विकल्प चुनिए। कथन दिया गया है कि योग और आयुर्वेद की लोकप्रियता विश्व भर में बढ़ती जा रही है। तो कथन तो हमारा बिल्कुल सही है कि योग और आयुर्वेद की लोकप्रियता जो है वो विश्व भर में बढ़ती जा रही है। कारण क्या है कि योग और आयुर्वेद से मनुष्य स्वस्थ और प्रसन्नचित्त रह सकता है, यानी कि अगर कोई योग और आयुर्वेद यानी कि योग करता है तो वो जो है स्वस्थ और प्रसन्नचित्त रह सकता है। तो इसीलिए हमारा कारण भी सही है और कथन भी सही है, यानी कि दोनों सही हैं। और जो ये कथन हमारा है इसका ये कारण सही व्याख्या भी है, ठीक है। यानी कि जो हमारा ये कथन दिया गया है इसका ये जो कारण है ये सही है, ठीक है। तो इसीलिए हमारा इसमें देखिए ये जो ग वाला ऑप्शन है इसमें बोला गया है कि कथन ए सही है और कारण आर कथन की सही व्याख्या भी है। यानी कि जो ये कथन हमें दिया गया है आप इस तरह से समझ सकते हैं कि जो ये कथन है ये हमारा किसके कारण है, तो योग और आयुर्वेद के कारण, यानी कि इस कथन का जो कारण है वो हमारा ये बिल्कुल सही है। इसीलिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का ये ग वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया ये क्वेश्चन, ठीक है। तो ये हमारे जो फर्स्ट क्वेश्चन है गद्यांश वाला, उसमें से पांच क्वेश्चंस हमसे पूछे गए थे, ठीक है। अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए। सेकंड क्वेश्चन हमारा ये पद्यांश वाला दिया गया है, यानी कि ये जो क्वेश्चन है इसमें हमें एक पद्यांश दिया गया है। तो सबसे पहले इस पद्यांश को आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये हमारा पद्यांश है और बाकी का इसका पार्ट जो है ये रहा नीचे, ठीक है। तो इसे भी आपको पढ़ना है। अब इसके बेस पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो मैं आपको क्वेश्चंस करा देता हूँ। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि इस कविता के केंद्रीय भाव हेतु दिए गए कथनों को पढ़कर सबसे सही विकल्प चुनिए। मैं यहाँ पर ये जो पद्यांश है इसको नहीं पढ़ पा रहा हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। मैं आपको इसका पीडीएफ Telegram Group पर सेंड कर दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप ये जो sample paper है हिंदी का इसको ध्यान से अच्छे से पढ़ लेना सारे क्वेश्चंस को, ठीक है। अगर आपने Telegram Group ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना। Telegram Group ज्वाइन करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन को कर लेते हैं। इसमें बोला गया है कि इस कविता के केंद्रीय भाव हेतु दिए गए कथनों को पढ़कर सबसे सही विकल्प चुनिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये हमें चार कथन दिए गए हैं। पहला क्या दिया हुआ है कि हमेशा भाग्य के भरोसे नहीं रहना चाहिए, यानी कि ये जो बोला गया है ये हमारा बिल्कुल सही बोला गया है, ठीक है। दूसरा है भाग्य का भरोसा करना अच्छी बात है, ये हमारा गलत है।
भाग्य के भरोसे रहने से पछतावा होता है, ये भी हमारा जो पद्यांश है उसके अनुसार ये गलत बोला गया है, ठीक है। आप एक बार पद्यांश को पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा। फोर्थ में बोला गया है कि भाग्यवान सदैव कर्म करके रास्ता निकालते हैं, तो इसीलिए ये भी हमारा सही है, यानी कि फर्स्ट और फोर्थ ये दोनों हमारे पद्यांश के अकॉर्डिंग सही हैं कथन। तो इसीलिए विकल्प में देखिए फर्स्ट और फोर्थ हमारा घ ऑप्शन में दिया हुआ है, तो इसीलिए फर्स्ट क्वेश्चन का ये घ वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा है कि काव्यांश में कैसे दिन को कैसे होने की बात कही गई है, तो बुरे दिन अच्छे होने की बात कही गई है पद्यांश में, यानी कि जो काव्यांश है उसमें बुरे दिन अच्छे होने की बात की गई है, इसीलिए क ऑप्शन हमारा राइट है सेकंड क्वेश्चन का। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन में क्या बोला है, कविता में कवि ने आज का काम कब करने की बात की है, तो कविता में कवि ने आज का काम आज ही करने की बात की है, तो इसीलिए थर्ड क्वेश्चन का ये ख वाला ऑप्शन हमारा राइट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं फोर्थ नंबर के क्वेश्चन पर। तो फोर्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए, इसमें हमसे क्या बोला है कि कवि भूल कर भी क्या नहीं करने की बात कर रहा है, तो कवि जो है वो दूसरों का मुंह देखना इसकी बात नहीं कर रहा है भूल कर भी, यानी कि हमारा जो ये फोर्थ क्वेश्चन है इसका ये क वाला ऑप्शन जो है राइट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन पर। तो फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन में हमसे क्या बोला है कि चुनौतियों को स्वीकार करना ही मार्ग प्रशस्त करता है। तो कथन पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। ये हमें चार कथन दिए गए हैं। पहला कथन क्या है, संघर्ष से उपलब्धियां प्राप्त होती हैं, तो ये तो हमारा बिल्कुल सही है। इसके अलावा चुनौतियां व्यक्ति को मजबूत बनाती है, यानी कि ये भी सही है। हमारा देश संघर्षशील लोगों का देश है, ये हमारा कविता के अकॉर्डिंग सही नहीं है। संघर्ष से व्यक्ति चिड़चिड़ा भी हो जाता है, ये भी हमारा सही नहीं है। यानी कि सिर्फ हमारा जो फर्स्ट और सेकंड है ये दोनों सही है। तो देखिए इस ख वाले ऑप्शन में हमें फर्स्ट और सेकंड सही है, इसकी बात बोली गई है, तो इसीलिए फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन जो है इसका ये ख वाला ऑप्शन हमारा राइट है, ठीक है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट। तो देखिए इसी सेकंड क्वेश्चन में हमें यहाँ पर अथवा में भी दिया गया है, ठीक है। तो एग्जाम में भी इसी तरह से आएगा, आपको सेकंड क्वेश्चन में दो काव्यांश दिए जाएंगे, एक तो मैंने अभी आपको ये करा दिया है और सेकंड आपको अथवा में ये वाला दिया गया है। तो दोनों में से आपको कोई एक को करना पड़ेगा एग्जाम में। मैं आपको अथवा वाला जो है हमारा ये भी आपको करा दे रहा हूँ। तो इसमें हमें सबसे पहले ये काव्यांश दिया गया है, इसको आपको सबसे पहले ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको पढ़ के नहीं बता सकता, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी, आप इसको पढ़ लेना, ठीक है, डाउनलोड करके sample paper को। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है इसमें कि इस कविता के केंद्रीय भाव हेतु दिए गए कथनों को पढ़कर सबसे सही विकल्प चुनिए। तो ये हमें कथन दिए गए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चार कथन हमें दिए गए हैं, ये रहे तीन और एक ये रहा चौथा। तो देखिए पहला है वह आदि अंत से मुक्त, तो ये हमारा बिल्कुल सही है। दूसरा है उससे ही सूर्य प्रकाशित है, तो ये सेकंड वाला भी सही है। थर्ड है किरणें उसकी संदेश वाहिका हैं, तो ये भी सही है। और फोर्थ में बोला गया है कि उसका उपासक हमेशा से ऋणी है, यानी कि ये फोर्थ भी सही है। यानी कि जो ये चारों हमें कथन दिए गए हैं ये चारों सही है। तो विकल्प में देखिए कि ख वाले में हमें बोला गया है कि कथन एक, दो, तीन और चार सही है, यानी कि फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा अथवा वाला, उसका ये हमारा ख वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट देखिए सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला गया है, काव्यांश के अनुसार किसका रोम रोम तेरा चिर ऋणी है। तो ये जो है हमारा संपूर्ण सृष्टि का, यानी कि घ वाला ऑप्शन जो है ये हमारा राइट है सेकंड क्वेश्चन का। ठीक है, इसके बाद देखिए थर्ड क्वेश्चन। तो थर्ड क्वेश्चन में बोला है कि काव्यांश के अनुसार उसके आगे क्या नन्ही बूंदे हैं, तो इसका हमारा राइट ऑप्शन ये क वाला हो जाएगा, यानी कि आकाश गंगाएं। ठीक है, तो ये हो गया थर्ड क्वेश्चन का क ऑप्शन राइट। इसके बाद नेक्स्ट देखिए फोर्थ नंबर का क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि काव्यांश के अनुसार उसके चरणों को छूने कौन ललायित है, तो इसका जो है हमारा ये हिमगिरी, यानी कि घ वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन। तो इसमें हमें बोला है कि हर किरण संदेश वाहिका और पवन उसके गीत गाता है। तो कथन पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए, ये हमें कथन दिया गया है। तो इसमें हमारा ये बोला गया फर्स्ट में कि वह सर्वशक्तिमान है, तो ये जो है ये बिल्कुल सही है। दूसरे में बोला है कि वह सृष्टि का कर्ता, भरता और हरता है, तो ये हमारा सेकंड वाला भी सही है। वह भाईचारे का पालन नहीं करता, ये गलत है। प्रकृति भी उसकी वंदना करती है, यानी कि ये फोर्थ भी सही है। तो थर्ड को छोड़कर फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ये तीनों सही है। तो देखिए घ वाले ऑप्शन में हमें दिया हुआ है फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ सही है, तो इसीलिए हमारा घ ऑप्शन राइट हो जाएगा फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन का। ठीक है, तो इस तरह से हमने जो हमारा सेकंड क्वेश्चन था उसका अथवा वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। इसके बाद हमारा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड से ये व्यावहारिक व्याकरण यानी कि ग्रामर वाला जो पार्ट है वो स्टार्ट हो जाता है क्वेश्चन नंबर थर्ड से। तो इसीलिए ग्रामर वाले जो है ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड से, इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा और उसमें मैं आपको ग्रामर वाला पूरा अच्छे से समझा दूंगा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कर देना ताकि उन्हें भी इससे बेनिफिट मिले। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू के साथ, जिसमें हम इस sample paper का ग्रामर वाले सारे क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।